मेरी मा एक तरह से मतलब अनकहे तरीके से एक समाजवादी सोच में शुरू से ही थी और वो हमारे घर में भी रिफ्लेक्ट होता था हम लोग पालम एरपोर्ट पे उतर रहे थे और दूर से समय एरपोर्ट के थोड़ा बाहर जो जुगियां थी वो दिखने लगी और मैंने अपनी मा से बुझे हैं ऐसे लोग रहते हैं यहां पर चलो वापस चलते हैं तो उन्होंने का नहीं बेटा यह अपना देश है अगर ऐसे रहते हैं तो अगर ऐसे रहते हैं तो we should do something about it मुझे याद है मेरी मा के भी बड़े यादगार स्टूडेंट से सीताराम यचुरी वस वन अफ रस्टूडेंट्स तो मुझे याद है वो नोटिस उनको भेजा करती थी थी कि आके मुझ से मिलो चैप्टर का क्या हुआ तो सीताराम जी आते थे वो दो कौपी स्टूडेंट श्टूडेंट लेकर के 1983 में शंकर गुहान योगी को एरेस्ट किया गया था एनेसे में उसका जूलूस निकाल रहे थे तो फिर हमने जाना शंकर गुहान योगी के बारे में उनकी यूनियन के बारे में और ये पता चला कि वो बहुत अनोखा किसम का यूनियन है वो स्कूल भी चलाता है अस्पताल भी चलाता है और शराब बंदी की बहुत बड़ी वहां पेस सक्सिस्फुल लड़ाई हुई और बहुत लोगों ने शराब पिना छोड़ दिया था बस मुझे प्यार हो गया उस समय उस यूनियन से मुझे लगा कि मुझे तो यही काम करना है और टाइम लगा 84 में मेरी पढ़ाई खतम हुई मा भी चिंती थी बोलती थी क्या करोगे बतलब तो मैं कहती थी जो यूनि उन्हों ने ऐसे देखा मुझे जैसे है पागल हो गई है तो बोले आप अपने घर के कुसी मर्द को नहीं लाए है साथ में यह देखिए है सोच देख लीजिए पहले आप उनको लगा यह ती चार पागल औरते आ गई है उनको अमेरिकन नेजनल्टी वापस करने है उन्ह स में मां से करती हूं कि वो कारवार की थी और आपको याद है कि मतलब बेल गाओं कारवार धारवार यह सब गोवा के का नजदीकी पोर्शन था और गोवा का तो बहुत बाद में आजाद हुआ तो वहां पर सोचलिस्ट मूव्मेंट का एक बड़ा गड़ था तो मेरी मां एक तरह से मतलब अनकहे तरीके से एक समाजबादी सोच में शुरू से ही थी और वो हमारे घर में भी रिफलेक्ट होता था जिस तरीके से वो स्टूडन्स को ट्रीट करती थी जिस तरीके से हमारे हां काम करने वालों को ट्रीट करती थी तो वो तो एक तरह से शुरू से ही जान्स मिल गई, तब मेरे दोनों पेरेंट्स जो है, वो पोस्ट डॉक्टरल के लिए गए हुए थे, तो वो, अब क्या कहिए, अब क्या कहिए, उस समय वो अफोर्ड भी नहीं कर सकते थे शायद, एक बच्चा, पर वहां से तो एक साल की उमर में ही आ गई, पर हां, अमेरि साल की उमर में, अचुली, मेरी मदर ने, उस समय एक बहुत फेमस एकॉनिमिस्स थे, पियरो स्राफा, जो इटालियन कम्मिनिस्स मूव्मेंट के भी मतलब, जो ग्रामशी के बहुत क्लोज माने जाते हैं, पियरो स्राफा, और वो ट्रिनिटी कॉलिज केंब्रिज में एक इतली से और वहां पर उन्होंने शरन लिया था, और उनकी एक किताब थी, Production of Commodities by Means of Commodities, एक बहुत क्लासिकल वर्क है, बहुत टर्स वर्क है, छोटी सी पतली सी किताब, तो मेरी मा को उस समय, Economic Political Weekly के शायद सचिन चौधरी थे उस समय, उन्होंने बुला के उनको कहा कि एक दो महीने में नहीं लिखा जाएगा तुमसे, उन्होंने छे महीने लगाएं, और जो रिव्यू लिखा, वो बाद में जब पियरो सराफा के पास चला गया, तो वो काफी इंप्रेस हुए, और फिर उन्होंने व्यवस्था की, कि मेरी मा वहां पर Cambridge आ जाएं, और मैं च बच्पन की यादें mostly Cambridge की हैं, तो चार साल की उमर से लेके 10-11 साल की उमर तक हम वहां थे, उसमय तो हमारा घर तो पूरा Indian students का अड़ा बना रहता था, खास करके vegetarian students का वहां जाते, तो हमारा घर बरा ही रहता था उन लोगों से, और आकरी आकरी में थोड़ा racism वहां दिखने लगा था, हाला की Cambridge तो एक वो थी, उनिवर्सिटी सिटी थी तो वहां पे हर नसल के और हर देश के, हर राश्टिता के लोग वहां पे थे, students campus पे, पर फिर भी वो शुरुवात हो गई थी उसकी, और वैसे भी मेरी मां का कोई इरादा नहीं था वहां से टल होने का, तो वो वापस आई और आज भी मुझे वो याद है जिस समय हम लोग पालम एरपोर्ट पे उतर रहे थे, और दूर से समय एरपोर्ट के थोड़ा बाहर जो जुगियां थी वो दिखने लगी, और मैंने पनी मा से बुझे, मैं का ऐसे लोग रहते हैं यहां पर, चलो वापस चलते ह अगर ऐसे रहते हैं तो we should do something about it, तो I remember मैंने का अच्छा, तो क्योंकि बतलब उस समय उतना ज्यादा थैचरिजम अगेरा उतना ज्यादा परबल नहीं हुआ था बृतन में और हम सब लोग फ्री स्कूल लंच और फ्री मिल्क और यह सब मिला करता था, तो उस समय तक कुछ आइडिया नहीं था मतलब हलाकि बहुत सिंप्ली रहते थे हम लोग जादा अफोर्ड भी नहीं यह था लेकिन गरीबी क्या है यह मतलब इस तरह के जो कठिनाईयां मतलब इसको समझा नहीं था और दिली पहुंचने के बाद लगब एक साल को डेली उनिवर्स्टी में रह तो उस समय तो वो बियाबान जैसा था मतलब एक ही क्वाड रैंगल बना हुआ था उस समय मुझे यादे सारे सारी टीचिंग भी ओल्ड कैंपस में हुआ करती थी और धीरे-धीरे करके वो नालंदा नुमा सब स्ट्रक्चर्स वो होस्टिल बगएरा बनने लगे थे हम लो बाती दिन जो जैन्यू के थे जिसमें हमारे नेबर विपिन चंद्रा भी थे मुनेशरजा भी थे सीपी बामरी थे अलग अलग डेपार्टमेंट्स बन रहे थे और बड़ा जैन्यू के लेए बड़ा यादगार समय था क्योंकि नए तरह के कॉर्सिज नए तरह के डेपा कर्मचारी के भी बहुत close relationship था वो सब अमने बच्पन में देखा तो एक तो campus पे रहना ये एक बड़ा बहुत बड़ा influence था मेरे life पे और वो campus मतलब ऐसा campus था मतलब even जब elections होते थे students के तो गुंडागर्दी मार पीट नहीं वहां तो debates हुआ करते थे मतलब तो वो सब debate सुनना वो सारे cultural programs जाके देखना मुझे याद है मेरे मेरी मा के भी बड़े यादगार students से सीता राम युचुरी वो one of her students तो मुझे याद है वो notice उनको भेजा करती थी थी कि आके मुझ से मिलो chapter का क्या हुआ तो सीता राम जी आते थे और दो copy students struggle लेकर के तो वो कह दे थी very nice सीता लेकिन तुवारे chapter का क्या so मतलब लेकिन ये एक उस campus का महौल और उस campus का ये था कि यहाँ के जो students हैं वो एक एक जो research करना चाहते हैं जो खोजना चाहते हैं जो debate कर रहे हैं वो भारत की जो बस्तविकताएं हैं उनसे जूजना चाह रहे हैं कहीं न कहीं और खुद मेरी मा के student सुनील गुपता उनमें से एक student थे जो बाद में केसला में जाके आदिवस्यों के बीच में काम किये सीता राम जी का तो मैंने बताई ये आपको एक और उनकी student थी जो बंजारा community से आती थी और बाद में काकिनाड़ा university की head of department of economics बनी मुझे याद है अभी भी कि वो जब आई थी तो शुरू में काफी उनकी ragging हुई थी और उस समय उनी की classmate उनी की roommate थी जो एती घोष जो student थी उस समय बाद में वहीं प्रफिसर भी बनी तो वो लेके आई थी हमारे घर और मेरी मा ने परसनली जाके उसको मनाया कि तुम घर गाउं मत जाओ तुम मेरे पास आके रहो और कुछ दिन वो हमारे यहां रही हैं और बाद में काफी मजबूत हुए और आज भी वो याद करती है कि शायद तो ये एक महौल जिसमें गाउं से भी लोग आ रहे थे अंग्रेजी नहीं सीखने वाले लोग भी आ रहे थे जग history में interest था literature में interest था लेकिन जैसा होता है अगर आप math में अच्छे होते होते हो तो आप science ले लेते हो थो science में чले गए और फिर I.T. का एक्जाम देके और I.T. कानपूर में मैंने 5-ysz म म misined C mathematics के लिए किया वहाँ पर जो एक दो चीजें मतलब एक तो हम लोगों का एक स्टूडेंस का स्टूडी सर्कल था प्रोफेसर एपी शुकला थे वहाँ पर फिजिक्स डिपार्टमेंट में और बहुत मतलब हम लोगों ने बहुत स्टूडी किया एक्चली जो जो एकोनोमिक कंडिशन के बारे में फ्रीडम मूवमेंट के बारे में उस फूडिम मूवमेंट में इवन जो कम्मिनस मूवमेंट के रोल के बारे में और साथ में मुझे याद है उस समय उन नाओं में एक फारिंग हुई थी वहाँ पर गए थे आसपास के करने गए थे आयाटी के अंदर जो एनसेस था उसके माध्यम से बच्चों को पढ़ाने जाते थे किसी गाहों में तो धीरे धीरे एक और खासकर कि वो तो मेरा बहुत एक पहली बार मुझे समझ में आया कि जो मतलब जो दलिद बच्चे थे वो तो सरपंच के घर में आ भी नहीं सकते थे शुरू में जब हम लोग गए तो सरपंच साहब ने बढ़े बढ़ियां सा अपना घर दिखा दिया यहीं लगाए लेजिए आप अपनी क्लास बास तो हमने क एक तरह से विदेश से आई थी मुझे बहुत इन चीजों की समझ और भी कम थी पर बाद में फिर जिद करके हम लोगों ने महीं स्कूल दलिद बस्ती में ही चलाया वहाँ पर मैस वर्कर थे हमारे आयटी में और मैस वर्कर का पहले से संगठन था और खास करके उनका कल्च अधिरल टीम था उसके अंदर मैं काफी एक्टिव हो गई और फिर मेस वर्कर के इशू और ये सब तो ये धीरे धीरे जो मज़ूर वर्ग के बारे में एक एक क्या बोले है एमपेथी कह लिजिए जुडाव जो है गहरा होता चला गया हला कि उस समय तक भी मैं ये सोचती कि नहीं ठीक है मैं बच्चों को पढ़ाओंगी कभी मैं ने ट्रेड़ उनियन लाइफ के बारे में ऐसा डायेक्टली नहीं सुचा था कि नहीं मैं कुछ लेकिन सहाइता में कुछ करना चाहती हूं काम करना चाहती हूं एक टीचर बनना चाहती हूं और शुरू में जब मै एक्टिविस्स हैं, उन सब लोगों के लिए वो एक दौर था, 1982 में इशेड हुआ, इशेड के लिए बड़े पैमाने पर जो है, वो migrant workers लाएगे, चारो तरफ से, और जगे जगे पर उनके camps लगाएगे, बाब्द वायर के साथ, मतलब लिटरली concentration camps जैसे थे, और एक बहुत बड़ा JNU के पास लगाया गया, जहाँ भी प्रिया, सिनेमा बगर है, वहाँ बड़ा सामयदान था, वहाँ पर बाब्द वायर के अंदर ये मज़़ूर थे, और मुझे अभी भी याद है, हम लोगों का उस समय एक ग्रूप था, कुछ AIMS के डॉक्टर्स थे, कुछ JNU के स्टूडेंट से, और मैं तो आती थी IIT कानपूर से, और बीच-बीच में इस ग्रूप के साथ काम करती थी, तो हम लोग जाय करते थे, तो डॉक्टर्स का तो खेर, काम था मरीजों को देते हैं, हमारा काम था, बच्चों को पढ़ाना या और चीज़ है, और मुझे याद है कि वो जादा तर उस समय कुछ उड़िसा के मजदूर थे, कुछ बिलासपुर के मजदूर थे, 36 गड़ से, और हमारे साथ में एक उड़िया साथी था, तो उसने उड़िया भाशा में उन मजदूरों से बात जब करनी चाही, तो एक ने बहुत रोते हुए बताया है कि हमारे, मेरी पत्नी बिमार है, मुझे घर नहीं जाने दे रहा है, ठेकेदार, और सब कुछ कट जाता है, हमारा जो पैसा भी है, यहीं चावल लेने के लिए, वो उसी के दुकान से लेना पड़ता है, वो सारे पैसे कट जाते हैं, तो मतलब पहली बार वो बॉंडेडनेस का एक एहसास होने लगा, कि कितने फसे हुए हैं लोग, और अगली बार जब हम गए, वो मजदूर गए, तो वो मुझे याद है कि वो पहला जटका था जब मुझे समझ में आया कि इतना हलका फुलका नहीं है मजदूरों को संगठ बनाना, आप जो एक अच्छाई की दृष्टी से जा के कुछ मदद करने की सोच रहे हैं, हो सकता है किसी के लिए जानलेवा हो जाए, क्या मालूम वो किदर गया, उसको कहीं भेज दिया, कि क्या किया, मतलब किसी को कुछ पता ही नहीं चला, तो उस समय से एक सीरियस, ट्र मतलब, मैगजीन था, वाल मैगजीन था, जिसको स्क्रीन प्रिंटिंग से हम लोग निकाला करते थे, और उसको जगे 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 जाके, खास करके, उस समय 1983 में, टेक्स्टाइल मिल्स का, जब यहां पर अंदोलन में चुरुआ, तो दिली में भी शुरुआ था, DCM, और ब लोगों से बात करते थे, वहां एक बहुत पुराने एक दोस्त बन गए हमारे तिवारी जी, वो मतलब 11 साल की उमर से घर से भाग के, और CPI और बाद में CPM, मतलब, जब भी कोई स्पलिट होता था, he was always on the radical side of the split, तो वो जिन्दगी बहर, मतलब, एक बैचलर के रूप में, एक, मतलब, और एक, सच में मैंने पहली बार एक मजदूर वर्ग का एक बुद्धे जी भी, उनके रूप में मैंने देखा, और, मतलब, लास्ट में भी, मतलब, उनकी मौद भी हमारे यहां हुई एक तरह से, सहीद हॉस्पिटिल में, दली राजरा में, जब हम रहने लग तो वहीं आके वो भरती हुए, उनके प्रॉस्टेट का कैंसर था, वहीं उनकी मौथ हुई, तो ऐसे लोग मिलने लगे, और इस दोरान हमने नियोगी का नाम सुना, क्योंकि वहां पे जो टेक्स्टाइल में एक कॉम्रेट श्रीराम थे, वो भी गले की कैंसर की वज़े से उनकी मौथ हुई, C2K थे, बहुत अच्छे निता थे, उस समय उन्होंने 1983 में शंकर गौहन योगी को एरेस्ट किया गया था, NSA में, उसका जुलूस निकाल रहे थे, तो फिर हमने जाना शंकर गौहन योगी के बारे में, उनकी यूनियन के बारे में, और ये पता चला कि बहुत अनोखा किसम का यूनियन है, वो स्कूल भी चलाता है, अस्पताल भी चलाता है, और शराब बंदी की बहुत बड़ी वहाँ पर सक्सिस्फुल लड़ाई हुई थी, बहुत लोगोंने शराब पिना चोड़ दिया था, और फिर हम लोग भी उस कैंपेन में जुड़ के लिए, तो मुझे याद है हम लोग JNU के प्रोफेसरों के यहां जा करके सब तिक नेचर लेना, ये सब करना, प्रेजिडेंट के पास देने के लिए, फिर बाद में जब वो छूटे, उन्होंने का ये बच्चे कौन है भई, मैं मिलना चाहता हूँ, तो पहली बार मैं दली राजहरा, 1983 में गई, डिसेंबर में, उस समय ये वीर नारायन सिंग एक आदिवासी हीरो होते थे, 1857 के, उनको एक्चुली नियोगी जी नहीं स्थापित किया, और उनका दिवस मनाने लगे, बाद में देखा देखी, अरजुन सिंग ने कॉंग्रेस की तरफ से भी व दान लूट करके लोगों को माटा था, तो पहली बार वो जाना और मैंने इतने लोग, नंगे पैर इतने लोगों को मैंने कभी देखा ही नहीं था, और किस तरीके से वो सारे लोग चावल बना रहे थे, मतलब मुझे अभी भी वो याद आता है, बड़े-बड़े जो टब थे, उसमें गरम पानी में ऐसी टोकरियों में चावल लेकर ऐसे डुबो डुबो के वो चावल बन रहा था, उसके खुश्बू आ रही थी, मतलब बस मुझे प्यार हो गया उसमें, उस union से मुझे लगा कि, ने मुझे तो यही काम करना है, और टाइम लगा, 84 में मेरी पढ अधिला के लिए थोड़ा इतना आसान नहीं होता यह सब, आप थोड़ा सा सोच समझ के जाओ, तो, पर वो उस समय का मेरा जिद भी था, और मैंने का ने ने आप बस बहाने से ऐसा कर रहे हो, आप चाहते हो कि मैं घर ना चुड़ू, मैं अकेली बेटी हूं, और हम दोनों किया, नैशनलिटी मैंने गिव अप किया, जब मैं, मैंने प्रोसेस तो पहले शुरू किया था, पर फाइनली वो प्रोसेस कंप्लीट हूआ है, वन आई वस 24, यानि की, 61 में मैं बॉन हूं, तो 85 मैं, मैंने बली नजरा जाने के बाद ही आपने लिए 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 लिए, क्यूंकि, as an American national, मुझे हर छे महीने वो FRRO में जानकारी देनी पड़ेगी, मैं किदर हूं, क्या हूं, यह मेरा देश है भई, मैं अपनी मर्जी से यहां रह रही हूं, मुझे यही रह लोगी, तो मैं तो सीधा चलीगे, बले माडम लाइन नहीं देख रही है, मैंने का ने नहीं, मैं अमेरिकन हूं, आईए, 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 चलो ठीक है भई, आईए, तो मेरे साथ मेरी माँ थी, प्रफेसर सुननन्दा सेन थी, प्रफेसर जोयती घोष्ट थी, तो उन्हो मैं घर के किसी मर्द को नहीं लाए है साथ में, ये देखिए, सोच देख लीजिए पहले आप, उनको लगा ये ती, चार पागल औरते आगे हैं, इनको अमेरिकन नेशनल्टी वापस करने हैं, उन्हें समझ ही नहीं आ रहा कुछ, तो फिर बोले, अच्छा, मैं देखता फिर बोले, आप अगले हफते आईए, यहां फॉर्म नहीं मिल रहा है, अभी तक किसी ने मांगा नहीं ये वाला फॉर्म, तो अगले हफते गये, फिर उन्होंने मुझसे पूछा, ने आप शुर है ना, बोले, देखिए, आप कभी अमेरिकन आर्मी में सर्विस नहीं कर पाएंगी, हमको क्या हिराग जाना है तुम्हारे काम पे, मन्ना अमेरिकन आर्मी, क्या बोल रहा हो तुक, ने ने, I am quite sure, then I give up my nationality, और उसके बाद से, Home Ministry की तरफ से मुझे certificate मिला है कि मैं बारती हूँ, और मैंने कभी passport बनवाए नहीं, तो passport तो मेरे पास है नहीं, बस मेरे पास, लेकिन Home Ministry की certificate, जो बहुत कम लोगों के पास होगा, एक राश्ट्रीता का certificate है कि I have become an Indian national, तो, हाँ, मतलब एक बार वहाँ चले गए, यूनियन में तो, मतलब, मुझे निश्चित हो गया था कि मैं यही काम करना चाहती हूँ, और लोगों के बीच में काम करना चाहती हूँ, तो, ऐसी वो जनी थी, देरे-देरे हुआ, और, मतलब, उस समय, मुझे यादे, 84 में, जो, एक तरफ जो, सिक, विरोधी दंगे हु फिर वो भोपाल गैसकांड का हुआ, बहुत सारी चीजों ने हम लोगों के, जो, एक तरह से राजनितिक समझदारी को, मतलब, हाँ, प्रभावित किया, और लगा कि नहीं कुछ, बुनियादी तोर पे कुछ करना चाहिए, कुछ बुनियादी तोर पे समाज को बदलना है, उस समय जो नियोगी जी का यूनियन था, मतलब जिसमें वो बोलते थे कि ये 8 गंटे की यूनियन नहीं, 24 गंटे की यूनियन है, जहां-जहां मजदूर के जीवन है, वहां-वहां तक हम यूनियन को जाना चाहिए, और 17 विभाग बने हुए थे, मतलब, स्वास्त का भी, महिलाउं का भी महिला मुक्ति मुर्चा बना था, जो किसानों के साथ काम करते थी, और ये मतलब, ये मजदूर किसान, अब जहनडा ही लाल हरा था, मजदूर किसान का, और बहुत, जो मजदूर यूनियन था, उसकी बहुत, मतलब, आसपास के, मतलब, 100-500 गाओं से गेरा रिष्टा था तो ये चीज और लोगों के अंदर एक सपना था मतलब जो नियोगी जी ने मतलब वो चाहते तो अपने यूनियन का नाम आइरन और स्वमिक संग रख सकते थे तो उनकी एक समझदारी थी कि ये जो चतिस गड़ मतलब एक तरह से जो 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 चतिस गड़ का इल तो लोगों के जीवन के हर पक्ष को वो यूनियन चुएगा ऐसे